हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे पाठ एक, साधो देखो जग बोराना, जो कबीर द्वारा रचित है। प्रस्तुत पद में कबीर ने अपने युग में व्याप्त हिंदू मुस्लिम धर्म की विसंगतियों तथा अंतर्विरोधों, धार्मिक संकीर्णताओं, बाह्य आडंबरों आदि का खुलकर विरोध करते हुए धर्म के ठेकेदारों को आत्मज्ञान प्राप्ति की नसीहत दे रहे। अर्थात कबीर भक्त कवि थे, वे समाज में व्याप्त धार्मिक बाह्य आडंबरों को पसंद नहीं करते थे, इसलिए उन्होंने हिंदुओं और मुसलमानों दोनों के धर्मों में व्याप्त धार्मिक कुरीतियों और दिखावों का खुलकर विरोध किया है और बताया है कि धर्म के ठेकेदारों को आत्मज्ञान नहीं है और वे अनावश्यक ढोंगों के चक्कर में पड़कर ईश्वर से दूर हो गए हैं। उनमें सद असद का विवेक नहीं रह गया है। अब हम पढ़ेंगे पद। साधो देखो जग बोराना। बोराना का मतलब होता है पागल, और साधो कबीर भाइयों की ओर संकेत करते हुए बोल रहे हैं कि साधो के भाइयों देखो, इस संसार के लोग पगला गए हैं, पागल हो गए हैं। साची कह तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। कोई उन्हें सच्ची बात बताता है तो वे उसकी बात सुनने को तैयार नहीं होते, उसकी बात पर उन्हें गुस्सा आता है, वे उनकी बात को मानते ही नहीं है और उनको मारने दौड़ते हैं। लेकिन अगर उनके सामने कोई झूठी बात करता है और दिखावा करता है और अपनी बात को बड़ा चढ़ाकर बोलता है जो सत्य नहीं होता है, तो उसकी बात को वो बड़े चाव से मन लगाकर सुनते हैं, उसकी बात पर विश्वास कर लेते हैं। यानी उनमें सच और झूठ की पहचान नहीं रह गई है। उनको ये नहीं पता है कि सच क्या है और झूठ क्या है। तो इस दुनिया के लोग कैसे हो गए हैं? पागल हो गए हैं। तो कबीर कह रहे कि देखो भाइयों, संसार के लोग कैसे हो गए, सच सच की बात पर विश्वास नहीं करते और झूठ की बात पर विश्वास करते हैं। हिंदू कहते हैं राम हमारा, मुसलमान रहमाना। हिंदू कहते हैं कि राम उनके हैं, अर्थात वे राम को अपना भगवान मानते और मुसलमान रहमान को अपना सर्वस्व मानते हैं। इस बात को लेकर वे आपस में झगड़ते और कट मरते हैं, पर सच्चाई जानने की कोशिश कोई नहीं करता। सच्चाई ये है कि भगवान एक है, वो राम हो चाहे रहमान, लेकिन हिंदू लोग और मुसलमान लोग ये नहीं समझते। आपस में दो लड़े मरतू है मरम कोई नहीं जाने। इस बात को लेकर वो आपस में क्या करते हैं, लड़ते झगड़ते रहते हैं, कट मरते हैं, लेकिन सच्चाई की बात को नहीं जानते। बहुत मिले मोहिम नेमी धर्मी प्रात करे स्नाना। आगे कबीर कहते हैं कि नियम धर्म का पालन करने की बात करते करने वाले अनेक लोगों को मैंने देखा है। वे सब सुबह उठते हैं, गंगा का स्नान करते हैं, ढोंग करते हैं। उनका ज्ञान कैसा होता है? खोखला होता है। उनमें आत्मिक ज्ञान नहीं होता है। मतलब वे लोग क्या करेंगे, सुबह जल्दी उठेंगे, नहाएंगे, फिर दिखावा करते लोगों के सामने, लेकिन उनका ज्ञान एक खोखला होता है, उनमें आत्मज्ञान बिल्कुल नहीं होता है।
आसम, आत्म छोड़ी पछाणे पूजे तिनका थोथा ज्ञाना। वह आत्मज्ञान को महत्व नहीं देते और पत्थर की पूजा करते हैं, तो उनका ज्ञान कैसा है? खोखला है, एक तिनके के बराबर है, उनका आत्मिक ज्ञान नहीं है। आसन मारी डिम्ब धरी बैठे मन में बहुत गुमाना। वे आसन और ध्यान की बातें करते हैं और इस पर उन्हें बहुत अभिमान है। ठीक है, वो बातें कैसी करेंगे? आत्मज्ञान की और ध्यान की बातें करेंगे और अपनी बातों का प्रचार प्रसार करेंगे और ये ये सब बातें करके उनको अपने आप पर घमंड होता है, अभिमान होता है। ऐसे लोग दुनिया में रह रहे हैं। पीपर पाथर पूजन लागे तीरथ बर्त बुलाना। माला पहिरे टोपी पहरे छाप तिलक अनुमाना। साकी शब्दे गावत भूले आत्म खबर न जाना। बाह्य दिखावों में विश्वास करने वाले ऐसे लोग पीपल के वृक्ष और पत्थर की पूजा करते हैं, तीर्थ व्रत में अपना समय बर्बाद करते हैं, माला धारण करते और टोपी पहनते हैं और छाप और तिलक लगाते हैं। वे लोग ऐसे हैं जो क्या करेंगे, पीपल के वृक्ष की पूजा करेंगे, पत्थर की पूजा करेंगे, व्रत करेंगे और भगवान के दर्शन करने के लिए तीर्थ यात्रा करेंगे और इसमें ही अपना समय बर्बाद करेंगे। और और अपना दिखावा करने के लिए कैसे कपड़े, साधारण कपड़े पहनेंगे, फिर माला पहनेंगे, टोपी पहनेंगे, छाप मतलब भगवान के नाम का छाप छाप करवाएँगे, तिलक लगाएँगे, ऐसे बन के वो लोग दिखावा करने के लिए ऐसे बन ठन के घूमते और अपने अपने धर्म का प्रचार करते कि मैं धर्मी हूँ, मैं तो ऐसा रहता हूँ, माला पहनता हूँ, तिलक लगाता हूँ। लेकिन ये सारा उनका दिखावा होता है। ये लोग ज्ञान वैराग्य के नियम वाली साखी और परमात्मा के सूक्ष्म ज्ञान तथा शब्द का प्रचार करते घूमते हैं, आत्मज्ञान के बारे में कुछ भी नहीं जानते। तो कबीर ने आत्मज्ञान को महत्व दिया है। अपना आत्मिक ज्ञान ही सबसे बड़ा ज्ञान होता है, वही परमात्मा का ज्ञान होता है। लेकिन ये ज्ञान सबको अनुभव नहीं होता है। सारे लोग दुनिया में हिंदू और मुसलमान में कैसे रह गए हैं? दिखावा करने वाले। घर घर मंत्र जो then फिरत माया के अभिमाना, गुरुवा सहित शिष्य सब डूबे अंत काल पछताना। माया में लिप्त, मोह में लिप्त ये लोग घर घर घूमकर लोगों को मंत्र देते हैं। ऐसे लोग शिष्य, ऐसे लोग स्वयं तो डूबते ही हैं और अपने गुरु को भी ले डूबते हैं। जो जिन, जो गुरु ऐसे शिष्य को बनाता है जो घर घर जाकर मंत्र देते हैं, अपना ज्ञान बांटते रहते हैं, तो ऐसे शिष्य, दिखावा करने वाले शिष्य खुद तो डूबते हैं, अपने गुरु को भी ले डूबते हैं और अंत काल में ऐसे लोग पछता, पछतावे के अलावा कुछ भी नहीं कर पाते। बहुतक देखे पीर ओलिया पढ़े किताब कुरान, करे मुरीद कबर बतलावे उन्हों खुदा न जाना।
कबीर कहते हैं, मैंने अनेक पीर और औलिया देखे हैं। ये किताबें और कुरान पढ़ते हैं, ये लोगों को अपना अनुयायी बनाते और उन्हें मृत्यु का भय दिखाते हैं, लेकिन वे खुदा के बारे में कुछ नहीं जानते। वे लोग लोगों को मज़ार पे बुलाते हैं। ऐसे लोग होते हैं जैसे कि पीर और औलिया, जैसे हमारे पंडित महाराज होते हैं ना, वैसे मुसलमानों में पीर और औलिया नाम दिया है कि ऐसे लोग होते हैं जो किताब और कुरान पढ़ते हैं और वो वो ऐसे अनुयायी होते हैं, ऐसे लोग होते हैं जिनको बताते कि तुम मरने के बाद ये प्राप्त करोगे, तुम्हें खुदा नहीं मिलेंगे, खुदा की प्राप्ति के लिए तुम मेरे मज़ार पर आना, मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम्हें खुदा किस प्रकार मिल सकते हैं। तो ऐसे कबीर कहते हैं कि ऐसे पीर औलिया मैंने बहुत देखे हैं जो सिर्फ दिखावा करते हैं, अनुयायी बनाते हैं और उनको मृत्यु का भय दिखाकर अपने मज़ार पर बुलाते हैं, लेकिन ये सत्य बात नहीं है। हिंदू की दया मेहर तुर्कन की दोनों घर से भागी, वह कहे जिब वह झटका मारी, आग दो घर लागी। कबीर कहते हैं कि हिंदुओं की दया की भावना तथा मुसलमानों की कृपा की दृष्टि इन दोनों के हृदय से गायब हो गई है। मुसलमान हलाल करते हैं और हिंदू झटका, मतलब दोनों ही जानवरों जानवरों को मारते हैं। हलाल करना मतलब बर किसी जानवर को धीरे धीरे मारना और झटका मतलब एक ही बार में उसका सिर धड़ से अलग कर देना। तो दोनों में ही नैतिकता और दया खत्म हो गई है। दोनों ही मारते तो जानवरों को ही है, वो चाहे कैसे भी मारे, तो दोनों में नैतिकता नहीं रही है। या विधि हसत चलत है हमको, आप कहावे श्याना, कहे कबीर सुनो भाई SADHO, इनमें कौन दीवाना। तो कबीरदास जी कह रहे हैं ये लोग मेरी बातों पर हंसते हैं और अपने आप को बुद्धिमान कहते हैं। कबीर कहते हैं कि हे भाइयों, आप ही बताइए कि इनमें कौन पागल है। तो कबीर कह रहे हैं कि मेरी बात जब मैं सबको सुनाता हूँ तो सब लोग मुझ पे हंस रहे हैं, लेकिन आपको तो पता है भाइयों, तो आप जो सुन रहे हैं मेरी बात, तो आप बताइए कि इसमें से कौन पागल है और कौन बुद्धिमान। Thank you.